हेलो एवरीवन, मैं mithun singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। army public school के current affairs में सबसे इंपॉर्टेंट जो भी current affairs हैं वो डिस्कस कराया जा रहा है। तो यहाँ से क्वेश्चन देख लीजिए, पोषण अभियान ये जो स्कीम है इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा जारी की जा रही है और इसका टैगलाइन देख लीजिए आप क्या है, सही पोषण देश रोशन। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब ये भी पूछा जा सकता है कि रोशन अभियान जो है ना ये किससे रिलेटेड है, तो यहाँ से आप देख लो ये रिलेटेड है women ministry of women and child development के द्वारा, यानी कि एम डब्ल्यू सी डी के द्वारा ये जो है चलाई जाने वाली स्कीम है। और इसकी मिनिस्टर कौन है, तो इसकी मिनिस्टर है स्मृति जुबैन ईरानी। यहाँ से आप उनकी फ़ोटो भी देख पाओगे। जी हाँ, यहाँ से फ़ोटो भी देख लीजिए। इनका एम है कि ये जो भी बच्चे में प्रॉब्लम आ रही है, मलफंक्शनिंग आ रही है, न्यूट्रिशन कम बच्चों में हो रहा है, तो ये महिलाओं में और जो बच्चे में, सॉरी जो छोटे बच्चे हैं, लड़कियां हैं और महिलाओं में के साथ साथ जो छोटे बच्चे हैं उनके अंदर ये जो वेट जो है कम हो रहा है उसको ये ठीक करने के लिए रोशन अभियान इन्होंने जारी किया है। एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछ लेता हूँ, फिर आगे बढ़ेंगे। आपको बस उस ब्रिटिश गवर्नर जनरल का नाम बताना है जिसने इंडिया की कैपिटल को दिल्ली से, कलकत्ता से दिल्ली इन्होंने जो है शिफ्ट कर दिया था। कलकत्ता से दिल्ली कैपिटल शिफ्ट करने वाले कौन थे? Louis Mountbatten, Lord Canning, Lord Hardinge या फिर हेस्टिंग, वारेन हेस्टिंग ने किया था ये। नीचे कमेंट करके आप लोग बताइए चारों में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। हम लोग बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उससे पहले एक और छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे दूँ, यहाँ से देख लो आप। Global clean energy action forum ये जो है इंडिया यहाँ पे इन्होंने बात रखी है। आपको ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये global clean energy action forum जो है ये कहाँ हुआ था, कहाँ पे इसकी मीटिंग की गई थी। तो यहाँ से देख लीजिए, पेंसिल्वानिया में हुआ था और ये यूके, यूएस में है, यानी कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में ये हुआ था। और इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव भी यहाँ पे मौजूद थे और ये ग्रीन हाउस को कम करने की बात इन्होंने इंडिया की तरफ से रखी थी। एक और क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लेता हूँ, high altitude research laboratory in India it's situated in, कहाँ पे है? श्रीनगर, गुलमर्ग, लद्दाख या पहलगाम में। नीचे कमेंट करके इसका भी आप लोग आंसर दीजिएगा। और आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चंस की स्टार्ट करते हैं current affairs की। उससे पहले आप लोगों को बता दूं, आप मेरे हैंड रिटन नोट्स लेना चाहते हो, आखिरी के एक पंद्रह बीस दिन जो भी बचे हुए हैं उसमें अच्छी से तैयारी करना चाहते हो, अगर आपने कुछ भी नहीं पढ़ रखा है तो मेरे हैंड रिटन नोट्स आपके बहुत काम आएगा। 150 में आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, yourmithunsingh@gmail.com पे मेल कर लीजिए। इंस्टा पे हो तो मुझे फॉलो कर लो @iMithunSingh। फिलहाल क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, who has been recently given a copy of Assamese dictionary Hemkosh in Braille. Sorry, ये ब्रेल लिपि के बारे में बात हो रही है कि ब्रेल लिपि में आसामीज डिक्शनरी को किसने जो है दिया है। तो ये देख लेते हैं, नरेंद्र मोदी, सचिन तेंदुलकर, अमिताभ बच्चन या रतन टाटा। यहाँ से आप देख पाओगे आंसर नरेंद्र मोदी है। इन न्यू दिल्ली जयंत बारू जो इन्होंने जो है नरेंद्र मोदी को ये डिक्शनरी, आसामी डिक्शनरी जो है दिया, जो कि ब्रेल में भी होगा ताकि बच्चे आसानी से पढ़ पाएँ। कौन से फिल्म मेकर को जो है जेसी डैनियल्स अवार्ड 2020 दिया गया है? तो केपी कुरारान को ये दिया गया है, याद रखिएगा। Doctor Rajendra Prasad memorial award which was announced recently is related to which field? तो आपको बताना है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद मेमोरियल अवार्ड मिलता है, ये भी रिलीज किया गया है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Satendra Singh Lohiya hailing from which state has become the first para swimmer to cross North Channel? North Channel को पार करने वाले पहला पैरा स्विमर कौन बने हैं, वो कहाँ से आते हैं? इनका नाम क्या है? सत्येंद्र सिंह लोहिया। ये कहाँ से आते हैं? हिमाचल प्रदेश, झारखंड, हरियाणा या एमपी यानी कि मध्य प्रदेश से। तो यहाँ से आप इसका आंसर देख पाओगे, यहाँ से देख लीजिए। इंटरनेशनल दिव्यांग para swimming Satendra Singh Lohiya has created history. इन्होंने जो है नॉर्थ चैनल को पार करके जो है हिस्ट्री क्रिएट कर दी है, याद रखिएगा इस बात को। कितने टाइम में किया है? 36 किलोमीटर को इन्होंने पार किया है 14.39 आवर में, याद रखिएगा 14.39 आवर में इन्होंने जो है इसे क्या किया था, पार कर लिया था। और ये किस स्टेट से रिलेटेड है यहाँ से आप देख पाओगे। फिलहाल अगले क्वेश्चन की हम लोग पढ़ते हैं। Meraj Ahmad Khan who has in a news recently is associated with which sport? तो देखिए ये शूटर से है, याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में शायद पूछा जा सकता है आपसे। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। Who has won the first gold medal for India in Commonwealth Game 2020? तो देखिए मीराबाई चानू जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। From where has a navy chief recently launched indigenous support vessel INS Nistar and Nipun? कहाँ पे किया गया है? विशाखापट्टनम, कंडला, चेन्नई या मुंबई में। इसका आंसर आप यहाँ से देख पाओगे, ये देख लो आप। जी हाँ, इन्होंने जो है आईएनएस निपुण और विक्रांत जो है नेवी में डिप्लॉय कर दिया है और ये हुआ है विशाखापट्टनम में। कहाँ हुआ है? विशाखापट्टनम में। और अगले क्वेश्चन के हम लोग पढ़ते हैं। India has decided to participate in a mega aerial warfare exercise pitch black to be held in which country? तो ऑस्ट्रेलिया में ये होने वाला है। देखिए ऑस्ट्रेलिया, जापान, रसिया के साथ साथ हम लोग जो है सिंगापुर और भी कुछ फ्रेंडली कंट्री है, बांग्लादेश हुआ, इनके साथ हम लोग मिलिट्री डील वगैरह करते रहते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। Between India and which country X win back 2022 has been organised? तो ये वियतनाम में होगा, हम लोग वियतनाम के साथ भी टाई जो है अच्छे कर रहे हैं। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। Amazon has announced to set up its first solar power plant in which Indian state? कौन से इंडियन स्टेट में ये जो है सोलार पावर प्लांट जारी करेगा, लगाएगा ये? मणिपुर, नागालैंड, तमिलनाडु या राजस्थान में सोलार पावर प्लांट की बात हो रही है अमेजॉन की। तो देखिए ये इंडिया में फॉर्म करने वाले हैं और ये जो मेगावाट होगा वो 420 मेगावाट यानी 420 मेगावाट जो है एनर्जी प्रोड्यूस करेगा। और यहाँ से आप देख पाओगे, वेट ए मिनट, राजस्थान में ये होने वाला है, यहाँ से भी आप देख सकते हो। अगले क्वेश्चन के हम लोग बढ़ते हैं। Where has Maruti Suzuki install Asia's largest 20 megawatt solar power जो प्लांट है, देखिए मारुति सुजुकी ने इंस्टॉल किया है, ये मानेसर हरियाणा में किया है। अमेजॉन ने कहाँ किया है? राजस्थान में। अगले क्वेश्चन की बढ़ते हैं। Where has the Indian Army's first green solar energy plant has been given, तो ये भी सिक्किम में लगाया गया है। इंडियन आर्मी की बात हो रही है तो सारी चीज़ों को आप पेन पेपर पे नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। Which former जज has been appointed to amend the constitution of Indian Olympic Association, तो उनका नाम बताना है आपको। यहाँ से देख लीजिए, नटवरलाल हीरालाल भगवती, गुलाम हुसैन या फिर नागेश्वर सैयद फैजल अली। तो इसका जो राइट आंसर होगा यहाँ से देख सकते हो आप, एल नागेश्वर राव ने ये काम किया है। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन, वेट ए मिनट, जी हाँ, ये ऑप्शन बी आपका क्या होगा? करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन के हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, Who has been made the vice president of International Chess Federation? Vishwanath Anand जो है वाइस प्रेसिडेंट बनाए गए हैं इंटरनेशनल चेस फेडरेशन के। Who has been appointed as director in Prime Minister Office? Shweta Singh को जो है बनाया गया है director in Prime Minister Office. और finally previous question of the day की बारी है, यहाँ से देख लीजिए, the Delhi Lahore bus is officially known as, इसको कौन सा नाम दिया गया था? देखिए मैत्री बस ये तो नहीं होना चाहिए, बांग्लादेश के साथ हम लोग जो भी टाई अप करते हैं वो मैत्री के नाम से होता है। तो इन चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा देख लीजिए, आपका करेक्ट आंसर नीचे होना चाहिए। मैंने आप लोगों को जो भी क्वेश्चन बताया प्लीज़ उसे रिकॉल जरूर करते रहें घर पे, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं ये पेपर। एक और बात, अगर वीडियो आपने यहाँ तक देख ली है, अगर आपको टॉप 50 का वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट करके टॉप 50 वाले पार्ट 2 जरूर रिलीज कर दो, आप लिख दो तो मैं रात तक इसे रिलीज करने की कोशिश करूँगा। फाइनली फिर से बता दूँ, 150 में आप मेरे हैंड रिटन नोट्स ले सकते हो। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी और इंस्टा आईडी आपको दिख रही होगी, तो मेल कर लीजिए या इंस्टा पे मैसेज कर लीजिए। Thank you so much.